एर इंडिया में बुजर्ग पर पेशाप करने के मामले में दो चौकाने वाले दावे हुए जिसके केंदर में आरोपी ना होकर बुजर्ग है पडियला हाउस कोट में सुनवाई के दोरान आरोपी शंकर मिश्रा के वकील ने कोट में डावा किया कि बुजर्ग महिला ने स्वास्त दिक्कतों की वज़ा से खुद ही पेशाप कर दिया था वकील ने अदालत को बताया कि बुजर्ग महिला 30 सालों तक भरत नाट्यम की डांसर रही है भरत नाट्यम डांसरों में पेशाप संबंदी दिक्कते होना आम बात है आरोपी के वकील ने कहा कि एक भी चेश्मदीद ऐसा नहीं है जो ये कह सके कि आरोपी ने अपनी चेन खोलकर बुजर्ग पर जानबूच कर पिशाप किया इस मामले में पुलिस ने आरोपी शंकर मिश्रा को 7 जनवरी को बैंगलूरू से गिरफतार किया था आरोपी के वकील की तरह एरींडिये ने भी ऐसा कुछ कहा जिससे मामले में नया मोडा आ सकता है एरींडिये की तरफ सिकhा गया कि विमान में इस तिसरा यातरी भी था जो लगतार पीडित महिला को भड़काने का काम कर रहा था उस उकसावे की वज़ा से पीडित महिला ने मुट्टे को ज्यादा बड़ा बना दिया जब ये घजना हुई थी उसके तुरंद बात विमान में मौजूद अधिकारी एक्शन में आ गए थे सबसे पहले पीडित महिला की सीट को साफ किया गया था उन्हें नए कपले दिये गए क्रू की तरफ से पीडित के सामान को भी साफ किया गया एल इन्ये का कहना है कि फिर भी महिला ने मामला दर्श करवाया इस मामले में आरूपी के दावो को पीडित महिला ने खारिच करते हुए इसे अपमान जनक बताया है ब्यूर भू क्राइम काना